हेलो दोस्तों, मैं हूं गुलरेज और आप देख रहे हैं Takniki Gyan. दोस्तों, jio के बारे में जो न्यूज़ आ रही है मार्केट में, वो न्यूज़ ये आ रही है कि jio अब हो सकता है कि आपका 30 june 2017 तक आगे offer एक्सटेंड हो जाए। तो अभी क्या है कि ये 31 मार्च के बाद जो 30 june तक का जो मार्केट में स्ट्रॉन्ग ह्यूमर है, ये स्ट्रॉन्ग, बहुत स्ट्रॉन्ग खबर है। काफ़ी सारी जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं उन्होंने इसको पब्लिश किया है, तो ये काफ़ी जो है स्ट्रॉन्ग इसको आप कह सकते हैं कि खबर है। तो अभी क्या है कि जितने भी जो और ऑपरेटर्स हैं, जैसे आपका एयरटेल हो गया, वोडाफोन हो गया, आइडिया हो गया, इन्होंने क्या करा है, <clears throat> ये भी अपने जो प्राइस हैं वो नीचे ले आए हैं। और अगर आप देखेंगे jio के जो प्लान है वो 149 से बेसिक प्लान जो इनका 28 दिन वाला है वो शुरू होता है। अब जो आपका एयरटेल है, वोडाफोन है, वो भी आपको लगभग 100 रुपये के आसपास में 1 GB data अभी फिलहाल दे रहे हैं। तो jio को कुछ ना कुछ तो मार्केट में टिकने के लिए ऐसा करना ही पड़ेगा कि भाई उसके जो सब्सक्राइबर्स हैं, उसके जो कस्टमर हैं, वो कहीं और ना जाएं, वो jio के साथ बने रहें। तो इसके लिए हो ये सकता है कि वो फ्री तो करने वाले नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी 2 बार जो है फ्री कर चुके हैं, एक बार welcome offer के नाम पे, एक बार जो है आपका हैप्पी new year offer के नाम पे। तो बाकी जो दूसरी कंपनीज हैं, चाहे वो एयरटेल हो या आइडिया हो, वो बार बार ट्राई में जाके कंप्लेंट करती हैं कि भाई ये अलग अलग नाम से इस तरह से फ्री दिए जा रहे हैं लोगों को, जिससे हमारे जो है रेवेन्यू लॉस हो रहा है, हमारा नुकसान हो रहा है। तो फ्री तो आपको मिलने वाला नहीं है। हाँ, ये है कि जो jio है वो आपके लिए एक 100 रुपये का छोटा रिचार्ज लेके आएगा, जिसको आप 31 मार्च के बाद 1 अप्रैल से रिचार्ज करवा के अपना जो डेटा की वैलिडिटी है उसको एक्सटेंड कर पाएंगे 30 june 2017 तक। तो ये उसमें उस रिचार्ज के साथ आपको फायदा मिल जाएगा। तो अगर वो 100 रुपये वाला भी लाता है तो आज की तारीख में jio के 5 करोड़ यूजर हैं। मैं कहता हूँ 5 करोड़ नहीं करते, 2.5 करोड़ कर लेते हैं, तो भी एक अच्छा खासा रेवेन्यू jio के लिए जनरेट हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिए, और इसी तरह से अपडेटेड रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।